जो महीना ग्रहीय व्यवस्थाओं के बड़े परिवर्तनों के साथ में जुड़ रहा हो, देवगुरु बृहस्पति, राहु केतु एवं शनिदेव जैसे ग्रह जिस महीने में अपने राशि संचरण को परिवर्तित कर रहे हों, उस महीने का मासिक राशिफल लेकर अप्रैल 2022 का मासिक राशिफल लेकर हम आप सभी के सम्मुख यहाँ हाजिर और उपस्थित हैं। प्रथमतया ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं। मिथुन राशि के जातकों के लिए आप देखिए जो ढैया का अंतराल यहाँ पर चल रहा है, प्रथमतया हम ढैया की ही बात कर रहे हैं। कुछ समय के लिए आपको 29 अप्रैल 2022 के बाद से जब शनिदेव अष्टम से नवम में प्रवेश कर जाएंगे, रिलीफ मिलने वाली अप्रोच रहेगी। ये एक बात। वहीं जो केतु की स्थितियां लंबे समय से वृश्चिक राशि स्थान में, या यूं कहें कि पिछले 18 महीनों से जो वृश्चिक राशि स्थान में चल रही थी, केतु एवं राहु दोनों ही प्रमुख ग्रह वक्रगत आधार पर चलने वाले होते हैं। वृश्चिक राशि से निकलकर यहाँ अब तुला राशि में प्रवेश करने वाले हो जाएंगे, क्योंकि वक्री चलते हैं तो षष्ठ से पंचम में प्रवेश कर जाएंगे। और वहीं आप ये भी देखिएगा कि जो राहु की स्थितियां वृषभ राशि स्थान में चल रही थी, राहु भी यहाँ एकादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे। ये तारीख रहेगी 12 अप्रैल 2022। वहीं पर इसी के साथ आप ये देखिएगा कि जो देवगुरु बृहस्पति की स्थितियां कुंभ राशि स्थान में चलायमान थी, 13 अप्रैल 2022 को देवगुरु बृहस्पति भी स्वराशि स्थान में प्रवेश करने वाले होंगे। महत्वपूर्ण बात यह है कि दशमेश होकर दशम भाव में रहने वाले होंगे। हंस नामक प्रमुख पंच महापुरुष योगों में से एक योग यहाँ पर बनने वाला होगा, ये महत्वपूर्ण बात। और वहीं देवगुरु बृहस्पति अपने उच्च राशि स्थान को भी अब देखने वाले हो जाएंगे। मंगल यहाँ 7 अप्रैल 2022 के बाद से ही कुंभ राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे, जहां पूरे ही माह पर्यंत कुंभ राशि स्थान में ही चलायमान रहेंगे। शुक्र की स्थितियां 27 अप्रैल 2022 तक यहाँ नवम भाव के साथ में ही जुड़ी रहने वाली होगी। और वहीं जो एकादश भाव की स्थिति आप देख रहे हैं, सूर्य राहु का ग्रहण दोष बनेगा 14 अप्रैल 2022 के बाद से, जब सूर्यदेव यहाँ मीन राशि स्थान से निकलकर एकादश भाव के साथ में प्रवेश करने वाले होंगे। वहीं बुधादित्य बनेगा 8 अप्रैल के बाद से। जो बुध की स्थितियां है 24 अप्रैल तक मेष राशि स्थान में रहने वाली होगी, इसी वजह से 14 अप्रैल के बाद बुधादित्य भी यहाँ सक्रिय रहेगा। बुध राहु का जड़त्व भी बनेगा, तो वहीं सूर्य राहु का ग्रहण और ये जो त्रिसंगतीय युति है, इसमें जो राहु की स्थितियां हैं लाभ भाव में पुण्य फलों का उदय करने वाली हो जाती है। जो मिथुन राशि के जातक लंबे समय से जीवट संघर्ष अपने साथ देख रहे थे, जिससे बाहर निकलने की कोई स्थिति बन ही नहीं पा रही थी, वहां पर भी ये रिफ्लेक्शन, ये इंडिकेशन पॉजिटिविटी को लिए हुए है। हम शुरुआत करते हैं प्रथम भाव व्यक्तित्व की स्थितियां आत्मविश्वास के आधार के साथ में। आप ये देखिएगा कि बुध का जो प्रभाव 8 अप्रैल 2022 के बाद से ही लाभ भाव में जुड़ा रहने वाला होगा, वहां से आपके लिए जो कॉन्फिडेंस की अप्रोच है वो पुनः बढ़ने वाली होगी। ये एक महत्वपूर्ण स्थिति शुरुआती जो 13 अप्रैल 2022 तक का समय है, जब देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भी यहाँ प्रथम भाव पर रहने वाली होगी, उस समय जो कॉन्फिडेंस की अप्रोच है वो तो आपके साथ में रहेगी ही, उसके बाद में भी जब बुध की स्थितियां परिवर्तन के साथ में होगी, आप किसी भी इंटरव्यू की ओर जा रहे हैं, निर्णायक मीटिंग की ओर जा रहे हैं, लंबे समय से किसी भी प्रोजेक्ट के साथ में स्वयं को जोड़ना चाह रहे थे, बारंबार दुविधाएं घेर रही थी, उससे बाहर निकलकर आप जीवन देख ही नहीं पा रहे थे, वहां पर अब स्पष्टता पुनः आपके साथ में जुड़ी रहने वाली हो सकती है। इस एक बात को अपने भीतर तक आप स्थापित करके चलते चले जाइएगा। आप ये भी देखिएगा कि रुपए पैसे को लेकर जो दिक्कत और दुविधा लंबे समय से आ रही थी, किसी भी एक्सपेंशन की तरफ जाना था, कोई और वृद्धि के सिरों को सम्मुख लेकर आना था, उस हिसाब से भी इस महीने को बेहतर से बेहतर हद के रूप में देखा जा सकता है। यहां आप यदि कोई भी ऐसे कामकाज के साथ में जुड़ाव रखते हैं जहां किसी व्यक्ति विशेष के ऊपर आपका कार्य आश्रित रहता है, किसी जगह के साथ में आपका कार्य आश्रित रहता है, जहां लंबे समय से दुविधाएं थी, वहां पुनः आपके लिए पॉजिटिव इंडिकेशंस निकल कर आने वाले हो सकते हैं। इसमें कोई भी दुविधाजनक स्थितियां नहीं है। हालांकि इस बात को अपने मन मस्तिष्क में स्थापित करके रखिएगा कि लोगों के प्रति गलत फहमियां पालने से बचें। बुध राहु का जड़त्व दोष है, व्यक्ति सुनता किसी से है कोई बात, स्वयं के ऊपर लागू करता है, अगले व्यक्ति को उसके रिफ्लेक्शंस और रिएक्शंस के साथ लेकर चलता है। ऐसी प्रवृत्तियों से इस महीने आप जितना संभलते हैं उतना स्वयं के लिए बेहतरी स्थापित करते चले जाएंगे। ये एक प्रमुख निवेदन हम यहाँ आपसे करना चाह रहे हैं। तो वहीं हम इस यात्रा को द्वितीय भाव की ओर आगे बढ़ाते हैं। आप विशेष बात यह देखिएगा कि देवगुरु बृहस्पति जैसे ही दशमेश होकर दशम भाव में होंगे, और आप ये भी कह दीजिए कि जब सप्तमेश दशम भाव में होंगे तो यहां बृहस्पति की जो दृष्टि है वो उनके उच्च राशि स्थान पर रहने वाली होगी। साथ ही साथ में शनिदेव की जो दृष्टि 29 अप्रैल 2022 तक है, ये भी इसी क्रम के साथ में जुड़ी रहेगी। इसी वजह से जो फाइनेंशियल गेन की अप्रोच देखनी होती है, जो लंबे समय से अटकाव आप देख रहे थे, जो लंबे समय से आप गेन की अप्रोच को देख ही नहीं पा रहे थे, ढैया के अंतराल में जो कार्य 2 दिनों में पूर्ण होने थे, 4 से 5 दिन लग रहे थे, यहाँ ढैया भी अपने क्रम के अंतिम सिरे के साथ में चल रही है। जो एक स्टेबिलिटी के साथ में फ्लो मिलना चाहिए। आपने कोई भी कार्य महीनों पहले किया था, वर्षों पहले उसकी नींव रखी थी, आज भी इंतजार है कि उस कार्य से सकारात्मकता निकल कर आने वाली हो, कुछ गेंद तो निकल कर आए, वो स्थितियां यहां अब आपके सम्मुख आ सकती है। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि में अमृत है। देवगुरु बृहस्पति जब व्यापार भाव के, गृहस्थ भाव के, कर्म भाव के, इच्छा शक्ति के भाव के, प्रबंधन के भाव के, आजीविका के भाव के, पिता के साथ जो जीवन यहां कर्म के रूप में चलता है, उस भाव के आधिपत्य के साथ जब यहां द्वितीय भाव को देखने वाले होंगे, ये स्पष्ट किया जा सकता है कि आपके लिए लंबे समय के बाद जो फाइनेंशियल गेन की अप्रोच है वो एस्टेब्लिश होती चली जा रही है। इसको थोड़ा सा और गहनता से देखा जाए तो जब वाणी अपने व्यवहारिक स्तर के साथ में मृदुभाषिता लेकर आती है, भीतर की फ्रस्ट्रेशन दूर होने लगती है, हम लोगों को पूर्णतया सम्मान देते हुए अपने कामकाज के साथ बढ़ते हैं, तो ऐसी स्थितियां सहयोग बनाने वाली हो जाती है। पारिवारिक जनों का जो सहयोग है वो भी प्राप्त होता है। जहां आपने महीनों की मेहनत की है, अब आवश्यकता है दृढ़ता के साथ निर्णय के रूप में खड़े रहने की, वहां पर भी सपोर्टिव बेस आपके लिए बना हुआ है। जो भी आप यहां नौकरी पेशा जीवन में परिवर्तन की ओर जाते हैं, जो भी आप यहां पर निर्णय लंबी अवधि के लिए लेते हैं और उसमें जो ठोस चाल के साथ में आपको आगे चलना होता है, उस लिहाजा इस समय को काफी हद तक सहयोगी कहा जा सकता है, दुविधा के सिरे अंकित नहीं है। हम चलते हैं पराक्रम भाव की ओर। तो विशेष बात यह देखिएगा कि पराक्रम भाव के अधिपति सूर्यदेव शुरुआती स्तर पर जब यहां दशम भाव के साथ में रहने वाले होंगे, आपकी इच्छा शक्ति प्रबल वेग को लिए हुए होगी, परंतु जब सूर्यदेव यहां लाभ भाव के साथ में जुड़ जाएंगे, नवम पंचम का संयोग बनेगा, किंतु साथ ही साथ में ग्रहण दोष की प्रवृत्तियां भी विद्यमान रहेगी। इसी वजह से ये स्पष्ट आपको हम यहां करना चाहेंगे कि छोटी-छोटी बातों में आ रहे रिएक्शन से आपको पूर्णकालिक तौर के ऊपर संभलना चाहिए। नौकरी पेशा जीवन के ऊपर कोई भी आक्षेप आप पर लगता है, उससे कैसे संभला जा सकता है, इस एक बात पर आप गौर कीजिएगा। वहीं कोई भी चेंज आपके सामने आता है, उसके साथ में स्वयं को पूर्णतया जोड़कर चलना, इस एक मूल मंत्र को अपने साथ आप अपनाकर रखने वाले हों। और वहीं आप इस बात पर भी गौर करते चले जाइएगा कि यहाँ यात्राओं से संबंधित कामकाज आपके लिए बेहतरी लेकर आ रहा है। दूसरी प्रमुख बात यह भी निकल कर आने वाली हो जाती है कि सूर्य राहु के ग्रहण दोष की वजह से मन के भीतर घर्षण तो रहेगा, किंतु लाभ के सिरे रोकने वाले नहीं, क्योंकि सूर्यदेव की स्थितियां लाभ भाव के साथ फलाफल में वृद्धि देती है और वहीं राहु यहाँ पुण्य फलों का उदय करते हैं। इसी वजह से दुविधाओं के सिरे नहीं, आप किसी भी परिवर्तन की ओर जाते हैं, कंफर्ट जोन की एक्सपेक्टेशन नहीं करें, किंतु बृहस्पति की वजह से, सूर्यदेव की इस स्थिति की वजह से, शनिदेव के परिवर्तन के आधार पर यह कहा जा सकता है कि फाइनेंशियल गेन का जो फ्लो होता है वो आपके साथ में बेहद शानदार तरीके से एस्टेब्लिश रहने वाला होगा, उसमें कोई भी दुविधा नहीं है। भाइयों और मित्रों के साथ छोटी-छोटी बातों में आ रहे दुराव से बचेगा। राहु की दृष्टि भी पराक्रम भाव को पूर्णतया सहयोग देने वाली रहेगी। हम इस यात्रा को बढ़ाते हैं चतुर्थ भाव की ओर, तो आप ये देखिएगा कि चतुर्थ भाव के अधिपति जब यहाँ लाभ भाव के साथ में 15-16 दिनों के लिए जुड़ने वाले होंगे तो जो भूमि संबंधित कामकाज है, आप रियल एस्टेट में जुड़े हुए हैं या आप कोई भी ऐसे कमीशन संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं जहां परोक्ष और प्रत्यक्ष तौर के ऊपर भूमि संबंधित स्थितियां जुड़ाव रखने वाली होती है, वहां पर भी अटमोस्ट पॉजिटिव बेस आप स्वयं के लिए देखने वाले होंगे, इसमें किसी भी तरीके की दुराई नहीं। हालांकि इवेंट मैनेजमेंट संबंधी कामकाज, क्रिएटिव फील्ड के साथ जुड़े हुए महानुभावों को जद्दोजहद करनी पड़ सकती है। इसी वजह से कहीं पर भी किसी भी कार्य के साथ में ना मिलता है, हतोत्साहित होने से स्वयं को आप रोकिएगा, कहिएगा कि पुनः प्रयास करते हैं, ना तो पहले से मालूम है और हां की आशा के साथ में हम चल रहे हैं। ये ही है बुध की फ्लेक्सिबिलिटी जिसको आप अपने भीतर तक अपनाकर चलिएगा। और वहीं पर माता के स्वास्थ्य को लेकर इस महीने आपको शुरुआत से ही सावधान रहने की जरूरत रहेगी। प्रॉपर बेसिस के ऊपर ट्रीटमेंट के साथ में जाना आपके लिए अतीव आवश्यक है। और वहीं आप ये भी देखने वाले हों कि जो चतुर्थ भाव के अधिपति लाभ भाव के साथ में होंगे, जो मानसिक सुख की स्थितियां हैं वो आपके सम्मुख है कर्म के साथ, किंतु व्यक्ति कई बार उसको अपनाने से इनकार कर देता है, ग्रेटिट्यूड के साथ में नहीं होता। ये कमी यहाँ पर आपको रह सकती है। आप किसी भी तरीके के स्थान परिवर्तन के साथ में हैं, आप किसी भी तरीके के जॉब चेंजेस के साथ में हैं, जहां है वहां से संबंध बिगड़े नहीं, हम बहुत अच्छे से वहां से विदा लेने वाले हों, इस एक बात को अपने साथ आप जोड़कर जरूर रखने वाले रहें। वाहन संबंधी कामकाज में इस महीने धैर्य रखने की आपको आवश्यकताएं रहेंगी। वहीं हम यदि पंचम भाव की चर्चा करते हैं तो आप देखिएगा कि केतु पंचम भाव में प्रवेश कर रहे हैं, तो इसी वजह से सबसे महत्वपूर्ण बात यह निकलकर आने वाली हो जाती है कि जो संतान पक्ष के साथ में मोह जनित भय जुड़ते हैं वो यहां आपके साथ में रहेंगे। संतान पक्ष कहीं पढ़ने जा रही है, कहीं दूरस्थ स्थान के साथ में नौकरी की ओर जुड़ रही है और आपको वहीं से चिंताओं के सिरे सताने लगते हैं, उस दुविधा से आप बचिएगा। थोड़ा सा और गहनता के साथ में इस बात को लेकर चलता हूं। राहु की स्थितियां कंफ्यूजन्स के साथ लेकर चलती है, किंतु केतु जहां पर भी होते हैं वहां मोह जनित भय देने वाले होते हैं। इसका अर्थ क्या है? मोह जनित भय सिर्फ इतना ही कि जो भी व्यक्ति विशेष आपके साथ मोह के रूप में जुड़ा हुआ है उसको लेकर जो भय स्थापित होते हैं उसे हम मोह जनित भय कहते हैं। आप स्टॉक मार्केट के साथ में हैं, बेहतर कामकाज कर रहे हैं और स्वयं के निर्णय के साथ में ही ये दुराव लेकर आते हैं कि कहीं हम गलत तो नहीं हैं, लंबी दृष्टि के साथ में देखें तो क्या परिणाम होंगे इसके, ऐसी स्थितियों से आप संभलिएगा। पंचम भावस्थ केतु के साथ में यह भी याद रखा जाए कि जो भी महिलाएं संतान सुख की ओर अग्रसर हैं, ट्रेवल को अवॉइड करें, अपनी चाल के साथ और अधिक धीमापन लेकर आना और स्वयं को बहुत अच्छे से संभालना ये यहां पर आवश्यक रहेगा। और वहीं शिक्षा संबंधी आधार पर जो निर्णय लंबे समय से अटके हुए थे वहां तीव्रता आपके सम्मुख निकल कर आने वाली हो सकती है। हालांकि जो पंचमेश की स्थितियां हैं वो जब यहां नवम भाव के साथ में रहेगी तो एजुकेशन में जो एग्जिस्टिंग बेस है वो आपको सपोर्ट देने वाला होगा। आप ये भी देखिएगा कि जो छोटी छोटी बातें कहीं न कहीं संतान पक्ष के साथ में विद्रोह उत्पन्न कर रही थी उससे भी दूर रहने की आवश्यकता रहेंगी। शेयर मार्केट को लेकर यहां बड़े निर्णय लिए जा सकते हैं। वहीं षष्ठ भाव के लिए हम चर्चा करते हैं तो शुरुआती स्तर पर जो 12 अप्रैल तक का समय अंतराल है, यहां जब केतु एक तरह से षष्ठ भाव के साथ चलने वाले होंगे, शत्रु यहां पर परेशान करने वाले नहीं होंगे, ये एक बात है। किंतु नर्व्स को रिलेट करते हुए इश्यूज मिल सकते हैं। षष्ठेश मंगल भी जब यहां 7 अप्रैल के बाद से नवम भाव में रहने वाले होंगे, आप ये ध्यान रखिएगा कि जो रक्त संबंधी विकारों की स्थितियां होती है उसे संभलने की जरूरत रहने वाली होगी। मस्क्यूलर पेन भी यहां 1 से 6 अप्रैल के मध्य आपको परेशान करने वाला हो सकता है। शत्रु हावी नहीं, ये सबसे महत्वपूर्ण स्थिति। और वहीं पर जो फाइनेंशियल बर्डन बने हुए थे उसको इग्नोर करने से आप निरंतर बचने वाले हों और वहीं पर अपनी कॉन्शियस अप्रोच को लेकर चलें। देवगुरु बृहस्पति जैसे ही नौवीं अमृतमयी दृष्टि से यहां षष्ठ भाव को देखने वाले होंगे, व्यक्ति अपने मन मस्तिष्क में एक ही बात लेकर चलता है कि हमें फाइनेंशियल बर्डन के सॉल्यूशन लेकर आने हैं। वो एक पॉजिटिव रिफ्लेक्शन यहां आपके लिए बना हुआ। तो वहीं सप्तम भाव के लिए हम चर्चा करते हैं तो आप देखिएगा कि व्यापार भाव के अधिपति दशम भाव में, हालांकि जब भी mithun राशि की हम चर्चा करते हैं बृहस्पति बाधक अधिपति हो जाते हैं, किंतु यहां उत्तरोत्तर बलि केंद्र के साथ में सप्तमेश होकर, इसी वजह से यहां गृहस्थ का सहयोग आपके साथ में है। और वहीं पर व्यापारिक जीवन के अंदर जो आप अपने सम्मान के साथ में चलते हुए किसी भी तरीके की नैतिकता की स्थितियों से कॉम्प्रोमाइज करने वाले नहीं रहे हैं, अंततोगत्वा उसका मेजर बेनिफिट आपके साथ रहेगा। गृहस्थ पक्ष के साथ में पुनः संबंधों के अंदर बेहतरी निकलकर आती चली जा रही है। बिजनेस पार्टनरशिप में भी जो एक कॉर्डियल अप्रोच एस्टेब्लिश होनी चाहिए वो भी रहेगी। हालांकि राहु की जो दृष्टि है वो कहीं ना कहीं हल्के फुल्के भ्रम देने वाली होगी, किंतु वो भ्रम इतने गौण है कि मन के भीतर आए और निकल गए। हम अपने कर्म के प्रति निरंतर आसक्त रहे, ये एक ताकत आपके साथ में यहां जुड़ी रहने वाली होगी। टिम्बर संबंधी कामकाज, शिक्षा संबंधी किसी भी कार्य क्षेत्र के साथ में आपका हस्तक्षेप है, वहां इस महीने को आप बेहतरी के रूप में देख सकते हैं। उसको भी यदि सेग्रीगेट करके देखा जाए तो 13 अप्रैल से 30 अप्रैल 2022 तक का समय अति महत्वपूर्ण कहा जाएगा। हम यात्रा को बढ़ाते हैं अष्टम भाव की ओर। शनिदेव की स्थितियां अष्टमेश होकर अष्टम भाव के साथ में है। 29 अप्रैल से परिवर्तन की ओर होंगे।
विदेश संबंधी कार्यों में आपने लंबे समय से जद्दोजहद की है, आप आउटसोर्सिंग के साथ जुड़े रहे, आप एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज के साथ जुड़े रहे, आप मेटल संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में हस्तक्षेप रखने वाले रहे, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, लॉजिस्टिक्स हो गया, बारंबार प्रयास किए, थके नहीं, उस अथक मेहनत का जो सिरा है अब आपके सम्मुख निकल कर आ सकता है। इसे एक ताकत को अपने साथ आप बनाकर जरूर रखने वाले हों। और वहीं पर आप ये भी देखिएगा कि हिडन प्रॉब्लम्स इस महीने अपने सॉल्यूशन के साथ में चलने वाली रहेंगी। नवम भाव की ओर बढ़ते हैं तो इंट्यूशन का बेस आपके साथ बहुत अच्छे से है। इसी वजह से हमने आपको कहा था कि जहां शेयर मार्केट में स्पेकुलेशन, इंट्यूशन, कैलकुलेशन, अनुभव, इन सारी स्थितियों की और सिचुएशनल बेसिस के ऊपर एनालिसिस की जो रिक्वायरमेंट होती है, वहां पंचमेश का नवम भाव के साथ में होना प्रमुख ताकत दे रहा है। और वहीं आध्यात्मिक चिंतन से यहाँ दूर दूर तक भी नाता नहीं, कहीं ना कहीं भौतिक स्वरूप हावी होने वाले होंगे। ये एक बात यहाँ आपको थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट कर सकती है। हालांकि इस बात पर आप गौर जरूर कीजिएगा कि जो निर्णायक मौकों के ऊपर आपको अपने अनुभव का हासिल मिलता है और उसमें इंट्यूशन का बेस रहता है, तो ये समझें कि भाग्य की दस्तक है, उसके साथ में बढ़ा जा सकता है। हायर एजुकेशन के साथ में जो भी महानुभाव मेडिकल संबंधी क्षेत्र विशेष की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए भी इस टाइम को बेहतर कहा जाएगा। दशम भाव के साथ बढ़ते हैं। दशमेश बृहस्पति का दशम भाव के साथ तेरह अप्रैल के बाद से होना प्रमुख ताकत है आजीविका में। इसका सीधा सीधा स्पष्ट अर्थ यही है कि आप अपनी आजीविका के माध्यम को काफी हद तक सुदृढ़ करते चले जा रहे हैं। ये ही वो समय अंतराल है जहां आपके लिए फाइनेंशियल गेन की अप्रोच के साथ ही साथ में जहां पर भी आप हैं स्थिरता के मानक आधार रहने वाले होंगे। ये ही वो अंतराल है जहां से पिता के साथ आपका जुड़ाव और अधिक बढ़ता चला जाएगा, इसमें कोई भी दुविधा सम्मुख नहीं है। इस पॉजिटिविटी को अपने साथ आप जरूर रखिएगा। नौकरी पेशा जीवन में कोई भी नई शुरुआत होती है वो भी स्वागत योग्य आधार को बनाने वाली रहेगी। और हम इस यात्रा को बढ़ाते हैं लाभ भाव की ओर, राहु पुण्य फलों का उदय करते हुए, और वहीं पर जड़त्व दोष की स्थितियां यहां किसी भी व्यक्ति विशेष के साथ में दुराव लेकर आने वाली नहीं रहे, ये आप ध्यान रखिएगा। सूर्यदेव यहां लाभ भाव में उच्चस्थ हैं परंतु ग्रहण दोष में है, इसी वजह से सूर्य उपासना का जो सानिध्य आधार होता है वो अपने साथ आप लेकर चलिएगा। और वहीं जो कार्य लंबे समय से अटकाव की ओर थे वहां पर आज भी आपको भ्रम मिलेगा, अज्ञात भय मिलेंगे, परंतु आपको बारंबार यही कहना होगा कि एक बार इस रास्ते के ऊपर चलकर देखते हैं। कई बार संभावनाएं व्यक्ति के सम्मुख इस तरह से निकल कर आती है कि वो एक बहुत अच्छी जॉब में चल रहा है, स्टेबिलिटी के फ्रेम के साथ में है, और वहीं एक व्यक्ति विशेष आता है और कहता है कि इस स्टार्टअप के साथ में हम चल रहे हैं, आपको ये डेजिग्नेशन देना चाहते हैं। व्यक्ति कई बार उसे हास्यास्पद मानता है कि मैं किस ओहदे के साथ में हूँ, आप देखिए तो सही, और यहाँ स्टार्टअप के साथ आऊँगा। वहाँ पर भी आपको गौर करने की जरूरत रहेगी। इस एक मूल मंत्र को अपने साथ आप स्थापित करके चलते चले जाइएगा और कई बार वहीं से पॉजिटिविटी निकल कर आने वाली होती है। इसी क्रम के साथ हम यदि चर्चा करते हैं तो द्वादशेश होकर शुक्र की जो स्थितियां नवम भाव के साथ में रहेगी, ये भी भाग्य का प्रमुख सहयोग आपके साथ में स्थापित रहने वाला। ये बात भी नोटिसेबल अप्रोच में है कि विदेश संबंधी स्थितियों के साथ में भी बेहतरी निरंतर आती चली जा रही है। कोई भी दुविधा के सिरे अंकित रहने वाले नहीं। और जो भी फैशन टेक्नोलॉजी डिजाइनिंग से संबंधित कामकाज में कोई स्थान परिवर्तन आपके सामने आता है, उसकी भी सहज स्वीकारोक्ति अपने साथ आप बनाकर रखते चले जाइएगा। तो ये था मिथुन राशि के जातकों के लिए अप्रैल 2022 का मासिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।